Guys welcome back to Vikram tutorial. आज का पार्ट है श्वसन तंत्र Respiratory System. पहला क्वेश्चन, जब एटीपी का परिवर्तन एडीपी में होता है तो उत्पन्न होता है, तो होता है ऊर्जा। उपापचय के परिणाम स्वरूप ऊर्जा किस रूप में तुरंत रखी जाती है? तो हो जाएगा ATP, option number B. Glucose के जल तथा CO2 के पूर्ण अपघटन में एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं, तो ये हो जाएगा अड़तीस। ग्लाइकोलिसिस में परिवर्तन होता है ग्लूकोज पायरुविक अम्ल में। जल अपघटन में ऊर्जा मुक्त होती है ऊष्मा के रूप में। कार्बनिक यौगिकों के विखंडन से ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है, तो हो जाएगा अपचय, कैटाबोलिज्म। क्वेश्चन नंबर सेवन, सबसे पहले किस प्रकार के श्वसन श्वसन का विकसित हुआ, विकास हुआ? तो ये होगा एनाएरोबिक, ऑप्शन नंबर बी। एक सामान्य मनुष्य एक मिनट में सांस लेता है तो हो जाएगा चौदह से अठारह बार, यानी सोलह से अठारह बार कहीं कहीं दिया रहता है। हाइबरनेशन के समय मेढक श्वसन करता है तो ये हो जाएगा आपका नम त्वचा द्वारा। मनुष्य में निश्वसित वायु में O2 की मात्रा कितनी होती है? तो सत्रह परसेंट होता है। निम्नलिखित में कौन सा जंतु श्वसन तो करता है परंतु श्वसन अंग नहीं होते? केंचुआ। क्वेश्चन नंबर बारह, तिलचट्टे में श्वसन अंग है तो ट्रेकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में। ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? तो अड़तीस अणु एटीपी प्राप्त होते हैं। एटीपी संश्लेषण की क्रिया है तो हो जाएगा ऊर्जा शोषी इंडोरजेनिक। श्वसन में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित में विखंडित हो जाता है तो हो जाता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड और जल में। श्वसन है तो श्वसन है आपका अपचयन कैटाबोलिक प्रक्रिया। एक ग्राम ग्लूकोज के संपूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु एटीपी बनते हैं? तो बनते हैं अड़तीस अणु एटीपी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कोशिकाओं के तत्कालीन ऊर्जा उत्पादन के लिए निम्नलिखित में कौन सा एक लिया जाता है? तो ग्लूकोज लिया जाता है। मछली निम्नलिखित की सहायता से सांस लेती है तो गिल की सहायता से सांस लेती है। निम्न में से किसमें ऊर्जा का उत्पादन होता है? तो होता है श्वसन में। निम्नलिखित पाद अंगों में कौन सा अंग श्वसन अंग है? तो पत्ती। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? तो पेड़ों की पत्तियों में। दीर्घकालीन कठोर परिश्रम के पश्चात मांसपेशियों में होने वाली थकान किस कारण से अनुभव होती है? तो लैक्टिक एसिड का निर्माण से। कहाँ पाचन एवं श्वसन मार्ग एक दूसरे को अतिक्रम करता है? तो स्वर यंत्र में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, फेफड़ों की कुल वायु क्षमता होती है छह से आठ लीटर। मानव शरीर के किस अंग में रुधिर ऑक्सीजन युक्त होता है? तो फेफड़ा। कौन वायवीय एवं अवायवीय श्वसन में समान है? तो हो जाएगा ग्लाइकोलिसिस। एटीपी है तो एटीपी है उच्च ऊर्जा सहित फास्फेट बंध का एक अणु।
जलचरों में भूचरों की अपेक्षा श्वसन क्रिया तीव्र गति से होती देखी जाती है, इसका कारण क्या हो सकता है? तो जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा का वायु में घुली ऑक्सीजन की मात्रा की अपेक्षा कम होना। कॉकरोच जल में जीवित नहीं रख सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग है वातक या ट्रेकिया। मछली का एयर ब्लेडर किस रूप में कार्य करता है? तो मछली का ब्लेडर जो होता है वो आपका सब सहायक श्वसन अंग और द्रव स्थितिक अंग दोनों की तरह कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस प्रक्रिया के द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, विसरण और सक्रिय परिवहन। आगे बढ़ते लंबे समय की कसरत का मुख्य ईंधन क्या होता है? तो होता है आपका वसा। अंडे से नया नया निकला टेडपोल किसके माध्यम से श्वास लेता है? तो भीतरी गलफड़ों से। कौन सी शिरा फेफड़ों से हृदय शुद्ध रक्त ले रक्त लाती है? तो हो जाएगा फुफ्फुस शिरा। प्लूरा किसका आवरण है? प्लूरा जो होता है फुफ्फुस या फेफड़ा का आवरण होता है। और हृदय के आवरण को क्या कहते हैं? पेरिकार्डियम। और वृक्क या गुद्दा के आवरण को क्या कहते हैं? पेरिटोनियम। निम्नलिखित में से कौन एक एंजाइम का स्रावण ईस्ट द्वारा होता है जो किण्वन के लिए उत्तरदायी है? वह है तो वह है जाइमेज। जाइमेज याद रखिएगा। मनुष्य मानव शरीर में कंठ को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है वॉइस बॉक्स। क्वेश्चन नंबर चालीस, वयस्कों में समान रूप से दिल की धड़कने की दर क्या होती है? बहत्तर से अस्सी धड़कन पर मिनट। मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। गले का एक फैला हुआ हिस्सा जो लड़कों की आवाज बॉक्स को बढ़ाने के लिए जिम्मेवार होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एडम का सेब, एडम एडम से एप्पल। निम्नलिखित में से छोड़े गए श्वास में डैश शामिल होता है तो नाइट्रोजन। श्लेष्म झिल्ली की सूजन को डैश कहा जाता है तो ब्रोंकाइटिस। हमारे फेफड़ों में डैश कोशिकाएं होती है तो चार ये 600 मिलियन कोशिकाएं होती है हमारे फेफड़ों में। आगे बढ़ते हैं, मनुष्य में पाए जाने वाला श्वसन पिगमेंट कौन सा होता है? तो हीमोग्लोबिन। आगे बढ़ते हैं, ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कहाँ होता है? तो कोशिका द्रव्य में। याद रखिएगा, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 48, O2 का उपयोग करके पायरुवेट का विभाजन डैश में होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। क्वेश्चन नंबर 49, ऊर्जा उत्पादन के दौरान जब हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की कमी होती है तो छह कार्बन अणु डैश कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है, तीन कार्बन अणु में टूट जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन 50, डैश वर्ग के प्राणियों में श्वसन फेफड़ों या गल, गल, सॉरी गलफड़ों या फेफड़ों द्वारा होता है तो उभयचर में। ये यहाँ पे डिटेल भी सारा देखते जाइएगा आप लोग। निश्वासन द्वारा डैश द्वारा होता है फेफड़ों की अवस्फीति, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 52, निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रवाह को सहन कर सकता है? मेढक।
आगे बढ़ते हैं, डैश से श्वसन के दौरान ऊर्जा मुक्त प्राप्त होती है तो ग्लूकोज के जलने से। ऊर्जा का उपयोग करते पायरुविक का विघटन कहाँ होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, मानव शरीर में श्वसन वर्णक है तो बी नंबर आपका हीमोग्लोबिन, और इसके बारे में आप देख सकते हैं। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है और आप लोग पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, होशियार बनिए और इतना पढ़िए ताकि आपके दिमाग में फिट हो जाए और एकदम जितना भी देखे और उसके अलावा भी आप अपने घर में भी दिमाग लगा ला के पढ़ें ताकि आपका रिजल्ट निश्चित रूप से हो। Thank you very much.